हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई यूट्यूब चनल और इस वीडियो में हम देखेंगे कॉपर का अनलेसिस और नेक्स्ट वीक लास्ट ट्रेडिंग सेशन में कॉपर बंद हुआ है 806 पे लगबग 13 रोप में नीचे 1.65 परसेंट डाउन मंतली चार्ट पे देखो गया तो हमने उपर जाने कोशिश की थी और हमने हाई लगाया था 841 पे मगर वहां से जो है तो फिर से हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है और कॉपर फ्यूचर जो है तो उसके सपोर्ट के अरॉंट ट्रेड कर रहा है यहां जो है तो आपको क्लोजली वाच करना है 800 रुपे का लेवल अगर उसके नीचे जाता है तो हमें जो है तो एक डीपर करेक्शन देखने को मिल सकता है कॉपर में जो कॉपर को लेकर जा सकता है लगबग 700 रुपे के लेवल के तरब तो यहां 800 रुपे as a trailing stop loss रहेगा जिनके पास भी investment है उनके लिए अगर 800 के नीचे जाता है तो आपको जो है तो लॉंग पुजिशन में से निकल जाना पड़ेगा क्योंकि वहां से जो है तो शायद हमें डीपर करेक्शन देखने को मिल सकते हैं अगर फिर से 800 रुपे का लेवल होड करता है पापर तो हमें फिर से उपर के लेवल देखने हैं हो सकता है कि हमें जो है तो मेटल और बाकी कॉमोडिटीस पे प्रेशर आते हुए देखे डूटू डीमांड करसन कंसर्ण क्योंकि अगर इंफ्लेशन बढ़ता है तो प्राइज़ बढ़ेंगी और डेडी प्राइज़ बढ़े हुए है तो उसके वाज़े से डीमांड करना है मंदली चार्ट पे करेक्टिव बैटन है और हो सकता है कि हम 800 रुपे का भी लेवल जो है तो शायद आने वाले दिनों में तोड़ दे अभी देखते विकली चार्ट तो विकली चार्ट पे आप देख सकते कि हमने जो है एक कंसलिडेशन के बाद आए कच्छी खास कर दिये तो लगबग दो टार्गेट के तरफ बढ़ रहे थी मगर यहां तो हमने 860 के आराउंड जो अच्छा खासा सप्ला देखा अभी कॉपर जो है तो मेजर आरवन के सपोर्ट के आराउंड ट्रेट कर रहा है अगर उसके नीचे जाता है तो आपको जो है टेक डीपर करेक्शन आते हुए दिखेगा विकली चार्ट पर जो है तो 800 रुपए के नीचे आपको 760 और 740 यह टार्गेट मिलेंगे तो 800 रुपए की नीचे अगर कॉपर स्लिप होता है तो मेरे इसब से आपको शॉर्ट जाना चाहिए इस ट्रिक स्टॉप लॉस जिसमें टार्गे पैटन है और एक डिपर करेक्शन 740 या फिर उसके नीचे भी कॉपर को लेकर जा सकता है मगर आपको शॉर्ट जाना है 800 के नीचे वह भी स्टॉप लॉस के साथ डेली चार्ट पर देखते हैं तो डेली चार्ट पर आप देख सकते हो कि हमने जो है तो ब्रेकडाउन दिया उसके बाद में जो है तो फिर से एक बाउंस बैक आने बाद रिजिस्टन्स को टेस्ट किया और वहां से जो है तो रिजेक्ट हो के अभी कॉपर नीचे गिर रहा है तो यहां 800 रुपए का लेवल जो टार्गेट था 806 का वो टार्गेट कॉपर ने अचिव कर लिए है क्य जो रिजेक्शन है यह एक स्ट्रॉंग सेल सिगनल रहता है और इसके बाद में जो है तो शॉट साइड पर बहुत ही ज्यादा मोमेंटम बिल्ट अप होता है क्योंकि यहां जो है तो आइग्रेसिवली शॉट पन थे हैं तो मुझे लगता है जैसे हम 806 का लेवल तोड़ करेंगे कॉपर तो आपको जो है तो 780 और 755 यह जो है तो यह शॉट तम में टार्गेट दिख सकते तो यहां शॉट तम में भी दिख रहा है कॉपर पर्फेक्ट शॉट था 840 के अरॉंड जो हमारा टार्गेट था वह आचिव करने बाद वहां से हमने रिजेक्शन लिया है तो 840 के नीचे 806 का टार्गेट था वह आचिव हो चुका है अब यह जैसे हम 806 के नीचे जाएंगे डेली क्लोजिंग बेसिस पे आपको शॉट साइड पर टार्गेट रखने है आपका जो स्टॉपलस रहेगा आपको इस कैंडल के हाइक के ऊपर तो 820 के ऊपर स्टॉ असी और उसके बाद में 755 तो डेली चार्ट पर भी बहुत वीरिश प्राइस पैटर्न और इंडिकेटर पैटर्न है कॉपर के लिए और हम मोमेंटम देख सकते 806 के नीचे तो आपको एक अच्छा खासा सेल आप देख सकता है कॉपर फ्यूचर में 806 के नीचे आपके टा और भी हम जो है तो डाउनसाइड पर ही कॉपर प्राइज जाती हुए देखें के तो आपको मेरे वीडियो को पसंदे तो मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको लाइव मार्केट में शोर शॉर्ट कमोडिटी कॉल चाहिए तो मेरे प्रेमियम सर्वी जॉइन कर सकते हो उसके लिंक सब्सक्राइब डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे एंड थैंक यू पर वाचिंग दिस वीडियो अब्सक्राइब नाओ और प्रेस्ट अब्सक्राइब अप्डेट